तो कैसे हैं आप लोग? पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि लेफ्ट रोटेशन क्या होता है, राइट रोटेशन क्या होता है, और हमने ये देखा था कि एक AVL tree को रोटेट कैसे किया जाता है, क्या स्ट्रैटेजी होती है रोटेशन की, जब हम एल एल रोटेशन कर रहे होते हैं, जब हम RL रोटेशन कर रहे होते हैं, या एल एल आर आर कर रहे होते हैं। अब L L R R, R L L R, ये रोटेशन हम देखते हैं पहले इम्बैलेंस नोड से, यानी कि हमारा नोड कहाँ से इम्बैलेंस होना स्टार्ट हुआ वहाँ से हम लेफ्ट राइट देखते हैं। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, एक ट्री बनाएंगे और उस ट्री के अंदर नोड्स को कुछ नाम दे देंगे, और मैं वो जो नाम दूंगा और लेफ़्ट राइट सब ट्री के जो नाम दूंगा वो ऐसे दूंगा जो most of the books follow करती हैं, ताकि आप लोगों को टर्मिनोलॉजी में कन्फ्यूजन ना हो। अगर आप कोई बुक फॉलो कर रहे हो तो there is a high chance कि ये टर्मिनोलॉजी उसमें यूज़ हो रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आप लोगों को बताऊँगा लेफ्ट रोटेशन, फिर से थोड़ा सा तेज़, थोड़ा सा तेज़ बताऊँगा लेफ्ट रोटेशन, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से लिख देता हूँ लेफ्ट रोटेशन, और ये मेरा ट्री है वाई, इसका जो लेफ्ट सब ट्री है यानी कि लेफ्ट नोड है वो एक्स है, और यहाँ पर हम मान लेते हैं पूरा एक ट्री खड़ा हुआ है, और यहाँ पर भी एक ट्री खड़ा हुआ है, और यहाँ पर भी एक ट्री खड़ा हुआ है। ये ट्री है टी वन, ये ट्री है टी टू, ये ट्री है T three, T one, T two, T three, ये हमारे ट्रीज़ हैं। अब अगर मैं वाई के रिस्पेक्ट में करूँगा राइट रोटेशन तो क्या होगा, वाई के रिस्पेक्ट में अगर मैं राइट रोटेशन करूँगा तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा, एक्स ऊपर आ जाएगा और यहाँ पर रहेगा टी वन और एक्स का यहाँ पर आ जाएगा वाई, क्योंकि मैंने रोटेट किया। देखो यार ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ, मुझे पता है बहुत सारे लोग कह रहे होंगे यार बार बार क्यों बता रहे हो एक ही चीज़ को, बट अगेन मैं बता रहा हूँ यार, ठीक है। और टी टू लग जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये है हमारा क्या, राइट रोटेशन, राइट रोटेशन। और लेफ्ट रोटेशन मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लेफ्ट रोटेशन भी बिल्कुल इसी तरह से हो जाएगा। अगर मैं इसको इस तरह से लेफ्ट रोटेट कर दूंगा तो ये क्या होगा, ये ये वाला सब ट्री बन जाएगा। तो मैं यहाँ पर लेफ्ट रोटेशन लिख सकता हूँ, कुछ इस तरह से लेफ्ट रोटेशन लिख सकता हूँ, ठीक है। तो लेफ्ट रोटेट करके ये वाला ट्री आएगा। अगर मैं इसको ट्री वन कह दूँ, इसको ट्री टू कह दूँ, तो वन को राइट रोटेट करके टू आएगा और टू को लेफ्ट रोटेट करके वन आएगा। तो ये बात I hope सबको समझ में आ गई है अभी तक। तो ये वो पिक्चर होने वाली है जिसको हम लोग यूज़ करेंगे in order to write our code, ठीक है। हम लोग राइट रोटेशन का कोड लिखेंगे और हम लोग लेफ्ट रोटेशन का कोड लिखेंगे, और ये चीज़ हम देख चुके हैं कि कब हमें राइट रोटेशन कितनी बार किस चीज़ के रिस्पेक्ट में करना है इंसर्शन के बाद AVL tree को बैलेंस रखने के लिए। तो अब चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में और चीज़ें बहुत क्लियर कर दूंगा। तो जो रोटेशन स्ट्रैटेजीज मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताई थी L L, L R, R L and R R rotations वाले वीडियो में, उसको मैंने विजुअली यहाँ पर आपको ड्रॉ करके बता दिया, ठीक है। अब ये जो इमेज है, ये इमेज हमको ये पूरा कोड लिखवाने वाली है, कैसे आप लोग देखते जाओ। मैं यहाँ पर आ चुका हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि एक नोड बनाऊँगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनाऊँगा और इसका नाम रखूँगा नोड। और इसके अंदर मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले तो एक मेरी इंटीजर की होगी और उसी के साथ साथ क्या होगा, मेरा होगा स्ट्रक्ट नोड, एक स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर होगा for the left sub tree and the same for the right sub tree. तो ये चीज़ मैं करूँगा। लेकिन एक चीज़ जो कि स्ट्रेंज आप लोगों को शायद लगे वो ये होगा कि मैं यहाँ पर इसमें हाइट भी इंक्लूड करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे चाहिए बैलेंस फैक्टर। और बैलेंस फैक्टर नहीं, बैलेंस फैक्टर का mod to be very specific, क्योंकि मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि मेरा बैलेंस फैक्टर का मॉड किसी भी पॉइंट पर एक से ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो यहाँ पर इम्बैलेंस आ गया, अगर नहीं हो रहा है तो इसका मतलब इम्बैलेंस नहीं आया, ठीक है। अब किसी भी ट्री की हाइट निकालने के लिए मैं यहाँ पर जो है एक गेट हाइट नाम का फंक्शन बनाने वाला हूँ, ठीक है। एक गेट हाइट नाम का फंक्शन मैं बना सकता हूँ और इसको मैं दे सकता हूँ एक node pointer, struct node star N मैंने यहाँ पर दे दिया इसको। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि अगर एन जो है वो नल है तब क्या करूँगा, तब मैं रिटर्न कर दूँगा ज़ीरो, क्योंकि यार इसकी हाइट इन केस अगर ये नल है तो ज़ीरो है। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर ये इसकी हाइट ज़ीरो नहीं है तो मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा इसकी हाइट, ठीक है। If I am not wrong मैंने सही किया है हाइट, ओके, मैंने कुछ इस तरह से लिखना चाहिए था, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया रिटर्न एन की जो भी हाइट है वो। अब आप लोग कहोगे ये क्या कर दिया मैंने, देखो यार मैं हर नोड पर हाइट को ट्रैक करते हुए चल रहा हूँ। हाँ थोड़ा सा मेमोरी इंटेंसिव ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर हर नोड की हाइट अगर मुझे मिले रहेगी तब मैं अपना काम बड़े आराम से कर पाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर गेट हाइट मैंने किया और मुझे यहाँ पर ये फंक्शन किसी भी ट्री की हाइट दे देगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो मैं करने जा रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक यूटिलिटी फंक्शन पहले लिख लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगा मैं क्या लिखने वाला हूँ। मैं struct node star create node कर देता हूँ, ठीक है। क्रिएट नोड, एक नोड को क्रिएट करने के लिए मैं क्रिएट नोड कर देता हूँ और इंट की यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ जिस भी की के साथ आप एक नोड क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा struct node star node is equal to struct node star में टाइप कास्ट करो मेलॉक, और उसके बाद जो भी साइज है यानी कि साइज ऑफ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है, साइज ऑफ स्ट्रक्ट नोड, ठीक है, साइज ऑफ स्ट्रक्ट नोड और सेमीकोलन लगाना तो गलती से भी नहीं भूलेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये क्या हुआ, डायनामिकली मैंने मेमोरी एलोकेट करके एक नोड बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इस नोड को बनाने के बाद मैं इसमें कुछ बेसिक चीज़ें जो है इनिशियलाइज कर दूंगा, जैसे कि जो मेरा ये नोड बना है इसका लेफ्ट क्या होगा, इसका राइट क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी, मैंने की यूज़ किया हुआ है तो मैं की ही रखूँगा यहाँ पर, लेफ्ट और इसके बाद राइट, लेफ्ट राइट तो नल होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, लेफ्ट नल राइट नल, ठीक है। इसकी की इज इक्वल टू की हो जाएगी, जो भी की यहाँ पर सप्लाई की गई है इस फंक्शन में, ठीक है। तो इसकी की तो की हो जाएगी, ये तो आप लोगों को यहाँ पर पता चली गया। और फाइनली मैं इस नोड को रिटर्न कर दूंगा। तो I hope I have done everything right. यहाँ पर मैंने ये सारी चीज़ें जो है सेट कर दी हैं। हाँ, एक चीज़ मुझे और सेट करनी होगी, वो है हाइट, ठीक है, वो भी कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी जो हाइट है कितनी करूँगा, इसकी हाइट को, इसकी हाइट को मैं वन कर दूंगा, ठीक है। इसकी हाइट को मैंने वन क्यों किया, क्योंकि जब भी मैं नए नोड को बना रहा हूँ तो वो लीफ नोड होगा और उसकी हाइट जब किसी भी एक नोड पर हम लीफ में लगाएंगे एक नोड को तो उसकी हाइट वन हो जाएगी, ठीक है। आप इस चीज़ को देख लो, अगर आपके पास सिर्फ एक नोड है उसमें आपने इंसर्ट किया एक और नोड तो उसकी हाइट जो होगी वो वन होगी, ठीक है। और उसके बाद हम लोग जो है हाइट को इंक्रीमेंट करते जाएंगे जैसे जैसे नोड्स और ऐड होते जाएंगे तब, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों को समझनी है। और अब हम लोग जो करने वाले हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है, और ये काम आपने कर दिया अगर तो आपने ये रोटेशन का प्रोग्राम बहुत ढंग से कंप्लीट कर लिया, ठीक है। और वो क्या है काम, तीन फंक्शंस, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस, तीन सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस। पहला तो गेट बैलेंस फैक्टर, सबसे पहला है गेट बैलेंस फैक्टर। और आपको क्या करना होगा इसके लिए, स्ट्रक्ट नोड स्टार एन, ठीक है, आपको यूज़ करना पड़ेगा स्ट्रक्ट नोड स्टार एन को, यानी कि आप किसी भी एक ट्री का और अदर एक ट्री में किसी भी नोड का बैलेंस फैक्टर निकालना चाहोगे, ठीक है। अब अगर ये नोड जो है सिर्फ अकेला है, ये नोड नल है, तब तो यार क्या होगा, इसका बैलेंस फैक्टर वन होगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा if n equals to equals to null, तब आप लोग क्या करेंगे, आप लोग रिटर्न कर देंगे ज़ीरो। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है कि हमने ज़ीरो क्यों रिटर्न किया जब एन नल है तो। अब अगर एन नल है तो बैलेंस फैक्टर जो है ज़ीरो होगा, क्योंकि left sub tree minus right sub tree जो है वो ज़ीरो होगा, ठीक है। Sorry, height of left sub tree minus height of right sub tree zero होगा, ठीक है। तो मैं लेफ्ट माइनस राइट यहाँ पर रखता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर रिटर्न करूँगा जो एन का लेफ्ट है उसकी हाइट, ठीक है। यहाँ पर देखना मैं क्या कर रहा हूँ, उसकी हाइट, एन के लेफ्ट की हाइट माइनस एन के राइट की हाइट, ठीक है, एन के राइट की हाइट। और मैं ये करने के लिए गेट हाइट वाले फंक्शन को यूज़ करूँगा। तो मेरे पास एक फंक्शन है गेट हाइट, मैं उसको यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा get height of n left minus get height of n right, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको कर लेता हूँ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर जो है मेरा बैलेंस फैक्टर जो है वो मैंने यहाँ पर Get height of N of right, ठीक है, सारे एरर्स जा चुके हैं और यहाँ पर मेरा बैलेंस फैक्टर जो है वो रिटर्न हो जाएगा। तो ये एक utility function to find the balance factor, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग दो फंक्शंस और लिखेंगे जो कि होगा लेफ्ट रोटेट और राइट रोटेट, ठीक है। और उसमें हमको यूज़ होगा ये डायग्राम, तो इसलिए इस डायग्राम को साइड में रख लेते हैं क्योंकि हम सब कुछ इसी के रिस्पेक्ट में करने वाले हैं, इस डायग्राम के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से इसको खड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, लेफ्ट रोटेट लिखूंगा। सबसे पहले लेफ्ट रोटेट लिखूंगा कि यार अगर ये ट्री है मेरा, यानी कि उसकी जो रूट है वो वाई है, तो मैं क्या करूँगा, रोटेट करना चाहता हूँ वाई के रिस्पेक्ट में और मुझे ये ट्री मिलना चाहिए ये वाला, ठीक है, इसको रोटेट करने पर। तो मैं जल्दी से फंक्शन को लिखता हूँ, मैं यहाँ पर लिखूंगा, ये रिटर्न क्या करेगा, बाय the way सबसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिटर्न क्या करेगा, ये एक स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर रिटर्न करेगा। तो मुझे स्ट्रक्ट नोड स्टार तो लिख ही लेना है। इसके बाद मुझे लेफ्ट रोटेट फंक्शन को लिखना है और किसके रिस्पेक्ट में, जो, जो इसका रूट नोड है वो कौन सा है, वो एक्स है, ठीक है। ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, अगर मैं एक्स के रिस्पेक्ट में रोटेट कर रहा हूँ एक ट्री को, लेफ्ट रोटेट कर रहा हूँ, तब मैं क्या करूँगा कि मैं सबसे पहले तो इनिशियलाइज कर दूंगा दो वेरिएबल्स, ठीक है। एक तो मैं यहाँ पर लेफ्ट रोटेट, सॉरी मुझे राइट रोटेट इसको लिखना चाहिए था, राइट रोटेट करने पर ये आ रहा है तो मुझे यहाँ पर वाई लिखना चाहिए था लेफ्ट रोटेट में, आ, ये मैंने गड़बड़ कर दी है। और वाई लिखने के बाद मैं क्या गड़बड़ कर रहा हूँ, ओके, वाई के रिस्पेक्ट में राइट रोटेशन हम लोग कर रहे हैं तब ये मिलेगा। तो जो भी मेरा लेफ्ट सब ट्री है वो एक्स है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक्स को सबसे पहले इनिशियलाइज करता हूँ, तो मैं कहूँगा struct node star x is equal to क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा वाई का लेफ्ट, ठीक है। ये बात सबको समझ में आ गई I hope. अब प्रोग्रामेटिकली मुझे करना क्या है ये समझो। मुझे सबसे पहले तो क्या करना है कि जो एक्स का राइट चाइल्ड है उसको पॉइंट कर देना है, उसको वाई बना देना है, ठीक है। तो वाई मेरे पास है, वाई इन अ वेरिएबल मेरे पास है। फिर मुझे वाई के लेफ्ट को टी टू बनाना है, तो टी टू को भी मुझे इन अ वेरिएबल लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर टी टू नाम का एक वेरिएबल बनाऊंगा, टी टू मामा। टी टू नाम का वेरिएबल मैं क्या करूंगा, एक्स का राइट कर दूंगा। तो मैं एक्स का राइट कर दूंगा, एक्स भी मेरे पास है, T two is equal to x का राइट। तो अभी मुझे जो मेरा जो एक्स है वो ये, ये यहाँ पर पॉइंट कर रहा है, ठीक है, ये मेरा एक्स हो जाएगा, यहाँ पर पॉइंट कर रहा है, और मेरा टी टू यहाँ पर पॉइंट कर रहा है। तो मैंने इन दोनों के पॉइंटर्स जो है यहाँ पर दो वेरिएबल्स में बना लिए। अब ये दोनों पॉइंटर्स को मैं क्या करूँगा, मैं कुछ इस तरह से कहूँगा कि भाई एक्स का जो राइट है उसको वाई कर दो और वाई का जो लेफ्ट है उसको टी टू कर दो। तो चलो यार ये बात भी लिख देता हूँ मैं, एक्स के राइट को वाई करना है, ठीक है, और उसी के साथ साथ क्या करना है, वाई के लेफ्ट को टी टू करना है। तो मैं इससे पहले भूलूँ, मैं जल्दी से इसको लिख लेता हूँ। एक्स के राइट को वाई करना है और वाई के लेफ्ट को टी टू करना है, ठीक है। तो I hope मैंने ये चीज़ सही करी है, जल्दी से चेक कर लेता हूँ। एक्स के राइट को वाई करना है, बिल्कुल सही मैंने किया। वाई के लेफ्ट को टी टू करना है। क्या कोई और रिवायरिंग हुई है यहाँ पर? नहीं, और कोई रिवायरिंग नहीं है। वाई का राइट टी थ्री यहाँ भी था, यहाँ भी है। एक्स का लेफ्ट टी वन यहाँ भी था, यहाँ भी है। तो और कोई रिवायरिंग यहाँ पर हुई नहीं है, तो बढ़िया है, यहाँ पर सब कुछ सही चल रहा है। लेकिन ये करने के बाद हमें हाइट्स को अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो हमारी यहाँ पर हाइट्स हैं, जो टी वन टी टू की हाइट्स हैं वो तो बिल्कुल सही हैं, ठीक है। इन दोनों की हाइट्स तो चेंज नहीं हुई है। हाइट किस किस की चेंज हुई है? एक तो एक्स की हाइट चेंज होगी यहाँ पर, ठीक है, एक्स की हाइट चेंज हो गई है यहाँ पर, ठीक है। बैलेंस फैक्टर भी चेंज हो गया है। उसी के साथ साथ किसकी हाइट चेंज हुई है? वाई पहले ऊपर था, अब नीचे आ गया, वाई की हाइट भी चेंज हुई है। क्या टी थ्री की हाइट चेंज हुई है? हाइट तो टी थ्री की भी चेंज हुई है, लेकिन लेना देना नहीं है मेरा टी थ्री से, इसलिए मैं क्या करूँगा, अब अपडेट कर दूंगा। सबसे पहले तो वाई की हाइट को क्या हो जाएगी, वाई की हाइट आप लोग मुझे बताओ, वाई की हाइट पहले क्या थी और अब मैं किस हिसाब से कैलकुलेट करूँगा। सबसे पहले तो मैं क्या कहूँगा, मैं कहूँगा कि यार देखो जो वाई की हाइट है वो क्या होगी, यहाँ पर क्या होगी, वो होगी मैक्सिमम हाइट ऑफ दिस और दिस प्लस वन, इन दोनों में से जिसकी भी मैक्सिमम हाइट है वो प्लस वन, क्योंकि वाई इनके ऊपर है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम कहेंगे यार देखो क्या करो, मैक्स मैं एक फंक्शन लिख लूँगा। मैं कहूँगा सबसे पहले तो जो वाई का राइट है उसकी हाइट निकाल लो। तो मैं कहूँगा हाइट निकाल लो गेट हाइट वाई के राइट की, ठीक है। और उसके बाद क्या करो, गेट हाइट कर लो वाई के लेफ्ट की, और जो इनमें से मैक्सिमम हो उनको ले लो, ठीक है। और लेने के बाद उसमें प्लस वन कर दो। क्या ये सिंपल सी बात सबके समझ में आ गई? Same goes for x as well, same goes for x as well, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक्स करूँगा और यहाँ पर भी एक्स करूँगा। सिंपल सी बात करिए यार, कोई लंबी चौड़ी कैलकुलेशन नहीं है। मैंने यहाँ पर गेट हाइट का यूज़ किया और वाई और एक्स की हाइट्स को अपडेट कर दिया और फाइनली एक्स को रिटर्न कर दूंगा। और एक्स को क्यों रिटर्न करा, वाई को क्यों नहीं करा रिटर्न? क्योंकि यार एक्स जो है वो अब रूट नोड बन चुका है, ठीक है। तो रूट नोड को मैंने रिटर्न कर दिया। मैंने कहा भाई अब ये ट्री है, आपको ये ट्री है, आप ये ट्री ले लो। आपको राइट रोटेशन के बाद जो आपने मुझे ट्री दिया वाई जिसका रूट था, उसको राइट रोटेट करने के बाद भाई ये बन गया, ठीक है, ये बन गया। तो ले लो यार एक्स, ठीक है। तो एक्स आप ले लो। तो यहाँ पर एक्स हमने दे दिया। अब इस ट्री को आराम से ट्रैवर्स किया जा सकता है, ये राइट रोटेट इसमें हो चुका है, ठीक है। I hope ये चीज़ सब लोग समझ गए। अब सेम चीज़ हम लोग राइट रोटेट के लिए भी करेंगे। हमने लेफ्ट रोटेट का फंक्शन लिख दिया, अब हम लोग राइट रोटेट का फंक्शन लिखेंगे। और राइट रोटेट का फंक्शन लिखने के लिए मैंने लेफ्ट रोटेट को इसलिए कॉपी किया क्योंकि यहाँ पर मैं एक्स डालने वाला हूँ, यानी कि मुझे मिलेगा ये वाला ट्री। बाय द वे आप इसको इग्नोर करो, इस लेफ्ट रोटेशन हेडिंग को इग्नोर करना प्लीज़, मैंने गलती से लेफ्ट रोटेशन हेडिंग डाल दी थी। बट बेसिकली राइट रोटेशन करने पर हमें ये ट्री मिल रहा है, इस ट्री से हमें लेफ्ट रोटेशन करने पर ये वाला ट्री मिल रहा है, ठीक है। कुल मिलाकर ये कहानी है। अब आप लोग ध्यान से देखो कि मुझे इस वाले ट्री से, यानी कि ये वाला जो ट्री है इससे ये वाला ट्री लाने के लिए मैं इसमें नंबर डाल देता हूँ टू से वन में आने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रोटेट करना पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले वाई को ले लूँगा इन अ वेरिएबल, और उसी के साथ साथ किसको ले लूँगा इन अ वेरिएबल, मैं टी टू को ले लूँगा क्योंकि मुझे टी टू को हटाना है। तो मैं, वाई क्या है, वाई है एक्स का राइट, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा y is equal to x का राइट, एक्स का राइट, ठीक है। और उसी के साथ साथ टी टू क्या है, एक्स का, अ, क्या एक्स का लेफ्ट है, नहीं वाई का लेफ्ट है, ठीक है, वाई का लेफ्ट, वाई का लेफ्ट, ठीक है। तो मैंने y को ले लिया, टी टू को ले लिया। अब मैं क्या रिवायरिंग करूंगा, पहली रिवायरिंग जो मैं करूंगा वो तो ये होगा कि जो y का लेफ्ट है उसको बना दो x, y का लेफ्ट बना दो x, तो y के लेफ्ट को बना दो x, और उसी के साथ साथ दूसरी रिवायरिंग क्या होगी, टी टू की होगी। टी टू जो है मेरा वो हो जाएगा x का राइट, तो x का राइट टी टू, x का right T two, if I am not wrong मैंने ये सही किया है, एक्स का राइट टी टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर करी है, एक्स का राइट टी टू हो जाएगा, एक्स का राइट टी टू हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो यहाँ पर मैंने जो है बिल्कुल सही से ये चीज़ कर दी है। सबसे पहले तो मैंने y को इन अ वेरिएबल लिया, मैंने कहा y जो है वो x का राइट हो जाएगा, और उसके बाद मैंने कहा टी टू जो है वो y का लेफ्ट हो जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर डायग्राम में देख ही सकते हो। मैंने यहाँ पर एक बड़ी गलती कर दी है, वो ये है कि ये वाला राइट रोटेट है और ये वाला लेफ्ट रोटेट है, तो मुझे इस चीज़ को ठीक करना होगा, क्योंकि जब मैं राइट रोटेट कर रहा हूँ तब मैं यहाँ पर x मेरा y का लेफ्ट है, x मेरा y का लेफ्ट है, तो यहाँ पर जो है लेफ्ट रोटेट अभी मैंने किया है। सबसे पहले मैंने y को इन वेरिएबल ले लिया, मैंने कहा x का राइट, इसके बाद मैंने कहा टी टू जो है वो y का लेफ्ट, फिर y के लेफ्ट को x कर दिया और x के राइट को टी टू कर दिया, ठीक है। अब हम y की हाइट को और x की हाइट को यहाँ पर अपडेट कर देंगे और फाइनली रिटर्न कर देंगे y को in case of left rotate. तो राइट रोटेट और लेफ्ट रोटेट हमारे दोनों फंक्शंस बनकर तैयार हो चुके हैं। I hope कि आप लोग भी यहाँ पर समझ गए। अब हमें करना पड़ेगा एक standard binary search tree insertion, जो बी एस टी इंसर्शन हमने पढ़ा था, जो कि रिटर्न करता है हमारा एक स्ट्रक्ट नोड पॉइंटर, हमें वो करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा कि आप इंसर्ट करना चाहते हैं, किस बी एस टी में इंसर्ट करना चाहते हैं उसका आप मुझे नोड बताइए, और क्या की आप इंसर्ट करना चाहते हैं ये आप मुझे बताइए, ठीक है। और ये जैसे ही आप मुझे बताएंगे मैं इस फंक्शन के थ्रू इंसर्ट कर दूंगा। तो सबसे पहले तो हम स्टैंडर्ड जो हमारा बाइनरी सर्च ट्री इंसर्शन होता है वो करेंगे। एक बार हमने इंसर्शन कर दिया तो हमारे जो बैलेंस फैक्टर्स हैं वो गलत हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सिंपली जो मेरा बाइनरी सर्च ट्री में इंसर्शन होता है कि यार अगर नोड नल है तो आप सिंपली रिटर्न क्रिएट नोड कर दो, यानी कि आप क्या करो कि एक नोड जो है उसको इंसर्ट कर दो, जब यार कुछ है ही नहीं तो आप एक नोड यहाँ पर बना दो। उसके बाद अगर आपकी जो की है वो छोटी है इंसर्ट होने वाले नोड की वैल्यू से, तब आपको यहाँ पर क्या करना है कि आप लोगों को यहाँ पर लेफ्ट में इंसर्ट कर देना है, वरना आपको राइट में इंसर्ट कर देना है। यार हम लोग बी एस टी में इंसर्शन तो जानते ही हैं, तो ये तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा, ठीक है। ये करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम एक बी एफ नाम का वेरिएबल बनाएंगे और बी एफ का मतलब है बैलेंस फैक्टर, और हम लोग गेट बैलेंस फैक्टर का यूज़ करेंगे और हम कहेंगे गेट बैलेंस फैक्टर नोड, यानी कि ये जो हमारा नोड है अब हमें इसका बैलेंस फैक्टर जो है वो बता दो। तो बी एफ के अंदर आ जाएगा इस नोड का Balance factor. Now there is a chance कि ये नोड अनबैलेंस्ड हो जाता है, और अगर ये नोड अनबैलेंस्ड हो जाता है तो हमारे पास चार केसेस हैं। पहला केस हमारा कौन सा है? पहला केस है हमारा लेफ्ट लेफ्ट केस। तो लेफ्ट लेफ्ट केस जो, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। इसके बाद हमारे पास कौन सा केस है? इसके बाद हमारे पास है राइट राइट केस, इसके बाद हमारे पास लेफ्ट राइट, फिर राइट लेफ्ट, ठीक है। तो राइट राइट, राइट राइट, इसके बाद राइट लेफ्ट, और राइट लेफ्ट के बाद लेफ्ट राइट, ठीक है। राइट लेफ्ट के बाद लेफ्ट राइट हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो ये चार केसेस हमारे पास बनते हैं। तो आई होप कि ये चार केसेस जो हैं आपको पता है क्या है और इन केसेस में क्या करना होता है, ये मैंने पिछले वीडियो में बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर ही दिया था। बाय द वे, क्योंकि जो बैलेंस फैक्टर वाला मेरा फंक्शन है, जो कि बैलेंस फैक्टर, अ, मेरा फाइंड करने में मुझे हेल्प करता है, वो गेट हाइट का यूज़ कर रहा है, इसलिए मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हाइट्स को भी अपडेट करना पड़ेगा। तो ऐसा करने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा कि जो मेरी नोट की हाइट है, जो मेरी नोट की हाइट है, मैं उसको इक्वल्स टू कर दूंगा वन प्लस। अब मैंने वन प्लस यहाँ पर क्यों किया ये मैं आप लोगों को बताता हूँ, क्योंकि मैं इस नोट की हाइट को कैलकुलेट करना चाहता हूँ और मैं यहाँ पर लिखूंगा मैक्स ऑफ, अ, मैं यहाँ पर जो मेरा गेट हाइट है उसको यूज़ करूँगा दोबारा से, और नोड का जो लेफ्ट है वो, और उसी के साथ साथ गेट हाइट नोड का जो राइट है वो, ठीक है। तो मैंने ये दोनों जो है इस तरह से कर दिया, ठीक है। तो मेरा मैक्स का जो लेफ़्ट है वो और, अ, सॉरी नोड का जो लेफ़्ट है उसकी हाइट और नोड का जो राइट है उसकी हाइट का मैक्स, इन दोनों में से जो भी मैक्स होगा प्लस वन मैं कर रहा हूँ नोड की हाइट को। अब आप लोग कहोगे कि यार यहाँ पर अभी हमने जो है इंसर्शन तो किया नहीं है, हम पहले नोड पर हैं, तो हम यहाँ पर हाइट को क्यों अपडेट कर रहे हैं, वन प्लस करके क्यों कर रहे हैं? तो यहाँ पर आप लोग मेरी बात को समझो। हम बेसिकली क्या कर रहे हैं कि ये जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से रन करेगा। सबसे पहले इंसर्ट जो है, अगर मैं इस ट्री की बात करूं, आप इसको जस्ट, मैं जस्ट एज अ ट्री इसको देख रहा हूं, आप इसको रोटेशन वाले कॉन्सेप्ट को भी हटाकर बात करते हैं। देखो ये अगर एक ट्री है तो ये वाला जो फंक्शन है इंसर्ट वाला, वो सबसे पहले इस नोड के लिए रन करेगा, और जब इस नोड के लिए रन करेगा तो यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, क्योंकि दोबारा एक इंसर्ट की कॉल है, तो क्या होगा, नीचे का कोड तब तक रन नहीं होगा जब तक ये अगले वाले के लिए रन नहीं होगा। जैसे इस केस में लेफ्ट के लिए हो रहा है, तो ये लीफ नोड के लिए जो ये नीचे वाला कोड है वो सबसे पहले रन होगा। आप लोग समझ रहे हो इस बात को कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो जो मेरी हाइट्स हैं वो बिल्कुल सही से अपडेट हो जाएंगी। तो बहुत सारे लोगों का एक कन्फ्यूजन होगा कि यार ये वाला जो कोड है ये हमें क्यों रन करना पड़ रहा है ऊपर वाले नोड के लिए। सबसे पहले हम सबसे पहले इसके लिए रन नहीं कर रहे हैं इस कोड को, हम लीफ नोड के लिए रन कर रहे हैं और लीफ नोड से अपडेट करते हुए आ रहे हैं हाइट को। आई होप कि आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब लेफ्ट लेफ्ट केस में क्या होगा, लेफ्ट लेफ्ट केस में मेरा बैलेंस फैक्टर ग्रेटर देन वन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, अगर मेरा B F greater than one हो गया और उसी के साथ साथ जो मेरी की है वो छोटी है नोड के लेफ्ट की वैल्यू से, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा नोड के लेफ्ट की वैल्यू से। और मैं इस चीज़ को आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है, इस चीज़ को आप लोगों को समझाऊंगा। तो ये लेफ्ट लेफ्ट का केस हो जाएगा। अब यहाँ पर ये मेरा नोड बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। तो बैलेंस फैक्टर जो है वो ग्रेटर देन वन हो गया, ठीक है। बैलेंस फैक्टर मैंने किस हिसाब से निकाला था मैं आपको दिखा देता हूँ। Balance factor height of left minus right करके निकाला था, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेरा लेफ्ट में जितने एलिमेंट्स हैं वो ज़्यादा हैं राइट से, ठीक है। तो लेफ्ट में अगर ज़्यादा हो जाएंगे एलिमेंट्स तो इसका मतलब क्या होगा कि नोड के लेफ्ट की जो वैल्यू है उससे छोटा है की। अब यहाँ पर अगर की छोटा है नोड के लेफ्ट की की से, जैसे कि इस ट्री को आप लोग देखो, नोड के लेफ्ट की वैल्यू से भी छोटा, यानी कि लेफ्ट लेफ्ट इंसर्शन ये होगा। और ये है मेरा फर्स्ट इम्बैलेंस नोड। आप लोग ट्री को ड्रॉ करें और इन चीज़ों को समझें। जब तक आप ड्राई रन नहीं करेंगे ये कोड आपको समझ में उतने अच्छे से नहीं आएगा। तो मैं क्या करूँगा, राइट रोटेट करूँगा विद रिस्पेक्ट टू नोड, यानी कि विद रिस्पेक्ट टू वाई। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, राइट रोटेट करूँगा विद रिस्पेक्ट टू नोड, ठीक है। And very similar case goes for right right case. Right right के केस में मैं लेफ्ट रोटेट करूँगा, और क्यों करूँगा, ये चीज़ बिल्कुल सिमिलर है इस वाले केस के, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मेरा बैलेंस फैक्टर का लेस देन माइनस वन हो जाता है, और लेस देन माइनस वन कब होगा, जब राइट की साइड पर ज़्यादा हमारे नोड्स होंगे लेफ्ट की चाइल्ड के मुकाबले, लेफ्ट की साइड के मुकाबले, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या देखूंगा कि if key is greater than, यानी कि key is greater than node के राइट की की, नोड के राइट की की, इसका मतलब राइट राइट केस है मेरा, ठीक है। अब लेफ्ट राइट का केस देख लो और राइट लेफ्ट का केस देख लो। देखो लेफ्ट राइट का केस सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो लेफ्ट राइट का केस मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ, इसको जस्ट फॉर रेफरेंस में कॉपी कर रहा हूँ यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, और मैं सिंपली यहाँ पर एडिटिंग करूँगा, ये चीज़ जो है मैं चेंज करूँगा। अब देखो आप लोग, जब लेफ्ट राइट का केस है, लेफ्ट है इसलिए बैलेंस फैक्टर जो होगा वो ग्रेटर देन वन होगा। अब लेफ्ट है तो बैलेंस फैक्टर ग्रेटर देन वन क्यों होगा, क्योंकि हम लेफ्ट की तरफ को उतर रहे हैं। सबसे पहले हम लेफ्ट की तरफ को उतर रहे हैं, हमारे लेफ्ट में ज़्यादा नोट्स हैं इसलिए हम लेफ्ट की तरफ को उतर रहे हैं। तो बैलेंस फैक्टर ग्रेटर देन वन है तो लेफ्ट है, और उसी के साथ साथ लेफ्ट राइट केस यानी कि key is greater than node of right of key, तो ये क्या है, ये लेफ्ट राइट केस है। हम लेफ्ट की तरफ को उतर गए। अब यहाँ पर हम लोग क्या देखेंगे, ये क्या हमारी की ग्रेटर देन नोड के लेफ्ट की की है कि नहीं है, क्योंकि अगर हमारी की ग्रेटर देन नोड के लेफ्ट की की है, अगर इस ट्री की सहायता से समझाऊं, अगर हमारी जो की है वो ग्रेटर देन है नोड के लेफ्ट की, यानी कि एक्स की की से, तभी तो लेफ्ट राइट रोटेशन होगा। देखो यानी कि हम ऐसे ऐसे उतरे हैं, ठीक है, अगर हम ऐसे ऐसे उतरे हैं तभी तो हमारा बैलेंस फैक्टर ग्रेटर देन वन और key is greater than node of left of key होगा। मुझे पता है इस वीडियो के बाद बहुत सारे लोगों की शिकायत आने वाली है कि यार समझ नहीं आया, क्योंकि यार ये चीज़ तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक आप लोग विजुअलाइज नहीं करोगे। आपको ड्रॉ करना पड़ेगा ट्री को, मैं जो यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूँ वो आप लोगों को थोड़ा बहुत हेल्प ज़रूर करेगा, बट आपको क्या करना है यहाँ पर समझना है। अब देखो हम राइट रोटेट तो करेंगे नोड के रिस्पेक्ट में, लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पर नोड का जो लेफ्ट है उसके रिस्पेक्ट में लेफ्ट रोटेट करते हैं। तो हम कहते हैं लेफ्ट रोटेट करो with respect to the first child of the unbalanced node along the path. तो वो क्या होगा हमारा, वो यहाँ पर कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो लेफ्ट रोटेट मैं करूँगा नोड का लेफ्ट और उसके बाद राइट रोटेट करूँगा नोड का राइट, ठीक है। और यही चीज़ जो है बहुत ही सिमिलर होने वाली है हमारा इसके केस में भी, ठीक है। तो इसके केस में क्या होगा, राइट लेफ्ट के केस में राइट में हम लोग उतरे, इसका मतलब B F is less than minus one, ठीक है। ये तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। अब की जो है वो छोटी है, की जो है वो छोटी है नोड के राइट की की से। आई होप आप लोग ये चीज़ समझ रहे हैं, ठीक है। मैं क्या करूँगा इस केस में, मैं राइट वाला जो नोड है उसको राइट रोटेट करूँगा, ठीक है। और ये भी आई होप आप लोग समझ रहे हैं। और मैं रिटर्न करूँगा कुछ इस तरह से, ठीक है। तो लॉजिक को समझो आप लोग, क्यों क्या चीज़ की जा रही है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप लोग जब आ, सारे नोड्स के लिए रन करोगे रिकर्सिवली, तो फाइनली जो हमारा ट्री होगा उसके अंदर सारे रोटेशंस हो चुके होंगे, ठीक है। तो फाइनली हमें क्या रिटर्न करना है, हमें फाइनली रिटर्न करना है नोड को, ठीक है, क्योंकि नोड को हमने कभी चेंज किया ही नहीं था, ठीक है। तो हम फाइनली नोड को जो है वो रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो ये नोड पॉइंटर जो है वो अनचेंज था, वो हमने रिटर्न कर दिया और हमारा जो इंसर्ट है वो पूरा हुआ। तो ये जो इंसर्ट होगा वो सारे के सारे हमारे जो रोटेशंस हैं उनका ध्यान रखेगा, उनको मद्देनज़र रखते हुए करेगा। अब हमें क्या करना है, हमें अगर अपना मेन फंक्शन बनाना है उसके अंदर हम एक ट्री को बनाएंगे और ये इंसर्ट फंक्शन क्या करेगा, रोटेशन भी कर देगा इंसर्शन के साथ साथ, ठीक है। और किन की सहायता से करेगा, ये सारे के सारे यूटिलिटी फंक्शंस की सहायता से करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने मैक्स फंक्शन जो है वो यूज़ किया हुआ है और मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ। अच्छा, अगर मैं इसको रन करूँ, इसको मैं अगर मैं इसको सेव करता हूँ, टर्मिनल खोलता हूँ और मैं यहाँ पर G C C A V L rotation dot C करता हूँ, यहाँ पर मैं टैब दबा रहा हूँ और यहाँ पर ये कह रहा है G C C is not recognized. जो फोल्डर है वहाँ पर शिफ्ट राइट क्लिक कर कर ओपन पावरशेल विंडो हेयर करता हूँ और यहाँ पर जो है आ, ये कह रहा है implicit declaration of function max. तो यहाँ पर जो है मैंने गड़बड़ कर दी, तो मैं क्या करूँगा कि मैक्स को यहाँ पर डिफाइन कर दूंगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा फंक्शन है यार, ठीक है। Int max int a int b, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं टर्नरी ऑपरेटर का भी यूज़ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँगा रिटर्न अगर a is greater than b है ठीक है, तो रिटर्न कर दो ए, वरना रिटर्न कर दो बी, ठीक है। टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ कर दिया और यहाँ पर इसको सेव कर दिया। और अब देखता हूँ यहाँ पर ये एरर मुझे मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, कंपाइल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर undefined reference to win main 16, तो मैंने यार मेन फंक्शन तो बनाया ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर इंट मेन रिटर्न 0 कर देता हूँ और अब कंपाइल करके देखता हूँ इसको, क्या ये कंपाइल हो रहा है? हाँ हो रहा है, ठीक है। और मैं यहाँ पर A V L rotation, A dot A dot E X C, A dot E X C को रन करूँगा और मेरी A dot E X C run भी हो रही है, कुछ नहीं कर रही है अभी क्योंकि मैंने कुछ करवाया ही नहीं है अपनी ए डॉट ई एक्स सी से। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, कुछ नोट्स लेकर एक ट्री बनाऊँगा और उसके अंदर इंसर्शंस करूँगा। और यहाँ पर सबसे पहला जो मैं नोड बनाऊँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा struct node star N is equal to null, ठीक है। और इसको अगर मैं रूट कहूँ तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि ये रूट नोड है, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, मैं इंसर्शंस करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा root is equal to insert, और इंसर्ट का पहला जो हमारा आर्ग्यूमेंट है वो क्या है, पहला है नोड और उसके बाद है की। तो मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, किस नोड पर इंसर्ट करना है, कौन सी की, तो रूट पर इंसर्ट करना है, लेट अस से 45, ठीक है। तो मैं एक ट्री कंस्ट्रक्ट कर दूंगा, यहाँ पर कुछ वैल्यूज डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ पर 8, यहाँ पर 9, और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको ज़रा रन करके देखूँगा। अब रन करके मैं क्यों देखूँगा, रन करके मैं इसलिए देखूँगा, मैं ये देखना चाहता हूँ कि यार मैंने कोई गलती तो नहीं करी है। ये कह रहा है access is denied at line one char one. यार एक्चुअली हुआ क्या था कि मेरा एंटीवायरस ये ए डॉट ई एक्स को डिलीट कर दे रहा था, तो I think आप लोगों को ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। मुझे इसलिए आई क्योंकि मेरा जो एंटीवायरस है वो ए डॉट ई एक्स को डिलीट कर दे रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तक जो है सो फार सब कुछ ठीक ठीक चल रहा है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि ये सारे के सारे नोड्स का बी एस टी बनाने के बाद मैं यहाँ पर, अ, देखूंगा कि क्या होगा, ठीक है। मैं इसको विजुअलाइज करूंगा। तो 45 में 4 इंसर्ट करेंगे तो लेफ्ट में इंसर्ट हो जाएगा, फिर 5 करेंगे तो उसके राइट में इंसर्ट हो जाएगा, फिर 8 करेंगे, अ, तो हमारा कहाँ पर इंसर्ट होगा, अ, 5 के 45 से छोटा, 4 से बड़ा, 4 के राइट में इंसर्ट हो जाएगा, 9 करेंगे तो वो 8 के राइट में इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह का ट्री हमारा बनेगा। तो उसके बाद जब बैलेंसिंग वगैरह होगी तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर जल्दी से 1 2 3 4 लिख देता हूँ, ठीक है। अगर मैं 1 2 3 4 करूँ तो आइडियली ये सब के सब एक डायरेक्शन में भागेंगे, बट इनको एक डायरेक्शन में भागना नहीं चाहिए। तो मैं अगर इनको 1 2 3 4 5 कुछ इस तरह से करूँ तो ये एक डायरेक्शन में भागेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं नहीं चाहता कि एक डायरेक्शन में भागे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि AVL tree के रोटेशंस हों ठीक से, और अगर रोटेशंस ठीक से होंगे तो ये एक डायरेक्शन में नहीं भागेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक काम और कर देता हूँ, अ, 1 3 4 5 कर देता हूँ, उसके बाद मैं 3 को इंसर्ट करूँगा, यहाँ पर 6 को भी मैं इंसर्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
कुछ इस तरह से। और मैं क्या करूँगा कि एक यूटिलिटी फंक्शन लेकर आऊँगा अपने पुराने प्रोग्राम से, जो कि हम लोगों ने बनाया था प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल का। तो यार मैंने यहाँ पर कुछ गलती कर दी है, और वो गलती ये है कि मुझे रिटर्न करने पड़ेंगे लेफ़्ट रोटेट राइट रोटेट। सिर्फ मुझे रन नहीं करना, मुझे रिटर्न करना है, क्योंकि ये फंक्शंस नोड्स को रिटर्न कर रहे हैं। और अब मेरा रेवियन रोटेशन डॉट सी जो है वो मुझे ये ऑर्डर दे देगा। और मैंने खुद से एक ट्री ड्रॉ किया है, यहाँ पर मैं आपको कैमरे में दिखाता हूँ, अगर आपको दिखेगा। And I don't know whether this is the best way to show the tree, but मैंने ये ट्री यहाँ पर ड्रॉ किया है एक छोटे से पेपर पर जो कि मुझे अवेलेबल था। और मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि ये जो इसका प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल है वो बिल्कुल ठीक से आया है। तो इसका प्री ऑर्डर ट्रैवर्सल 4 2 1 और 3 5 6 आना चाहिए, जो कि बिल्कुल सही है। तो ये यहाँ पर मेरा बिल्कुल सही से काम कर रहा है, ये जो मेरा फंक्शन है। आई होप कि आप लोग समझ गए कि ये मैंने कैसे लिखा। देखो यार थोड़ा सा ट्रिकी तो है, बट समझना आपको ही है। और यार समझने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा कि आप लोगों को ट्री ड्रॉ करते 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 सारी स्टेप्स को लिखते लिखते इसको समझना पड़ेगा कि ये कोड कैसे लिखा गया है। सो आई होप कि हम लोगों ने AVL Tree अच्छे से समझ लिया, आप लोगों को समझ में आ गया। जितने भी लोगों ने AVL Tree का वीडियो देखा मुझे ज़रूर बताओ कि यार मज़ा आया कि नहीं आया, क्योंकि यार अगर मज़ा नहीं आया तो बात नहीं बनेगी यार, मज़ा आना चाहिए, पूरा फुल टू आना चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video. Data structure algorithm की Playlist को सब लोग एक्सेस करना अभी के अभी, and I will see you next time.